हेलो गाइस, वेल्थ EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। तो गाइस, आज मैं आपके लिए चार ब्रेकआउट स्टॉक लेके आया हूँ, जब कल कल यानी कि 15 नवंबर 2023 को अगर वो लेवल के आसपास मिलते हैं तो वो स्टॉक में बहुत अच्छी रैली आ सकती है। तो गाइस, आज 14 नवंबर 2023 यानी कि विक्रम संवत 2080 का नया साल का पहला दिन है। तो आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ और आने वाला पूरा साल आप सबके लिए मंगलकारी हो, ऐसी भगवान से मैं प्रार्थना करूंगा। तो अभी अपने चलेंगे सीधा, मैं आपको पांच चार सॉरी चार स्टॉक बताऊंगा जो कल अच्छी रैली दिखा सकते हैं। उससे पहले गाइज, अगर आपके पास Telegram चैनल है तो आप ज्वाइन करके रख सकते हो। अपने लाइव मार्केट में भी यहाँ पे जो भी ट्रेड देते हैं उसके अपडेट यहाँ पे आपको मिलती रहेंगी। और उसके अलावा अगर आपको प्रीमियम Telegram चैनल ज्वाइन करना है तो भी कर सकते हो। यहाँ पे अपने अच्छे स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक देते हैं, उसके साथ साथ आपको trading psychology, risk management, position sizing क्या होती है, फिर एक सेटअप भी सिखाते हैं जो खुद से आप ट्रेड अपना जनरेट कर पाओगे। तो ये सब आपको नॉमिनल चार्ज में सीखने को मिलेगा। तो अभी अपने मैं आपको चार स्टॉक बताऊंगा, उसमें पहला स्टॉक रहेगा जो आपको क्या करना है, कल पोजीशन बनाना है। स्टॉक का नाम रहेगा AU स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो यहाँ पे मैं आपको क्लियर कट अभी लिख के नहीं बता रहा हूँ क्योंकि अभी मैं थोड़ा गांव में आया हूँ तो यहाँ पे थोड़ा बिजी हूँ, उसकी वजह से नहीं आपको सारा डिटेल दे पा रहा हूँ, लेकिन थोड़ा क्विकली बता देता हूँ। तो ये स्टॉक रहेगा AU स्मॉल फाइनेंस बैंक, जो आपको कल एंट्री लेनी है डेली चार्ट के ऊपर। यहाँ पे डिस्क्लेमर भी देख सकते हो, ये एजुकेशन पर्पज के हिसाब से है, आपको स्टडी अपनी भी खुद से इसमें अप्लाई करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे क्लियर कट आपको क्या दिख रहा है, डेली चार्ट में देखोगे तो डाउन ट्रेंड लाइन आ रही थी, बार बार स्टॉक रिजेक्शन ले रहा था, लेकिन कोई भी डाउन ट्रेंड लाइन में एक दो तीन बार रिजेक्शन लेता है, उसके बाद जितना हो सके स्टॉक ब्रेकआउट देने का ट्राई करता है। और यहाँ पे देखोगे तो यहाँ से ऊपर की साइड ब्रेकआउट आने के लिए स्टॉक रेडी है, और क्योंकि इसका ये देखो ये जो सप्लाई जोन था वो भी ब्रेक करके अच्छे से क्लोज दिया है। तो अभी क्या होगा, 15 तारीख को जैसे ही ये ट्रेंड लाइन के ऊपर स्टॉक स्टार्ट करेगा जाने का, तो बहुत बड़ी रैली आएगी स्टॉक में, ऊपर की साइड अच्छी रैली आ सकती है। ये लेवल उसका 740 से 45 का लेवल, उसके ऊपर भी स्टॉक जा सकता है। तो लेकिन अभी सीएमपी भी आपको कुछ नहीं करना, 729 के आसपास है। ये स्टॉक में रैली कब आएगी, 733 के ऊपर रैली आएगी और स्टॉप लॉस रहेगा 722 का, यानी कि जो उसका पहले ये वाला सप्लाई जोन था वो अगर स्टॉक में गिरावट आती है तो वो डिमांड जोन हो सकता है, फिर से स्टॉक ऊपर जा सकता है। तो ये स्टॉक में 733 के ऊपर बहुत अच्छी रैली ऊपर की साइड आ सकती है, तो आप अपने वॉच लिस्ट में इसको लगा के रख सकते हैं। स्टॉक का नाम है AU स्मॉल फाइनेंस बैंक, आराम से 745 के टारगेट ऊपर की साइड ले सकता है स्टॉक एक से दो दिन में।
दूसरा स्टॉक रहेगा BorosILTD. BorosILTD में क्या हो सकता है वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे स्टॉक में अच्छी रैली कब आएगी, डेली चार्ट के ऊपर स्टॉक का नाम है BorosILTD. बाय करने का यहाँ पे रीजन क्या है, यहाँ पे देखोगे तो स्टॉक का सप्लाई जोन था, सप्लाई उसका सॉरी सपोर्ट जोन था, सपोर्ट ब्रेकडाउन हो गया, तो अभी वो रिजेक्शन का काम करेगा। एक बार रिजेक्शन लिया, दूसरी बार रिजेक्शन लिया और स्टॉक यहाँ से ब्रेकआउट देके ऊपर भी जा सकता है। तो स्टॉक में अच्छी रैली कब आएगी, जैसे स्टॉक 420 का लेवल क्रॉस करेगा तो अच्छी रैली आएगी। 442 तक ये रैली जा सकती है। नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाना है 404 का। जैसे 420 के ऊपर आप 10 पैसे ऊपर लगा के एंट्री ले सकते हो, 442 के लेवल आ सकते हैं। स्टॉक का नाम है BorosILTD. अभी गाइज मैं आपको तीसरा स्टॉक बताऊंगा और वीडियो के एंड में एक ऐसा स्टॉक बताऊंगा जिसको आप एसआईपी स्टॉक बोल सकते हो। हर गिरावट में आप इसको बाय कर सकते हो। एसआईपी स्टॉक में ये अच्छा होता है कि रिस्क रिवॉर्ड भी बहुत बढ़िया होता है और आपको टुकड़े टुकड़े में बाय करना है वो आपको ध्यान में रखना है। तो वीडियो के एंड में एसआईपी स्टॉक भी बताऊंगा। अभी मैं आपको तीसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है kpigreen. kpigreen में क्या हो सकता है मैं वो भी अपने देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको क्लियर कट क्या दिख रहा है, एक मिनट गाइस, यहाँ पे kpigreen में अपने कौन सी स्टडी है, एमएसीडी STRATEGY है। एमएसीडी STRATEGY क्या होती है मैं उसका आपको इंडिकेटर लगा के बता दूं। तो एमएससीडी STRATEGY क्या होती है, अगर किसी ने वीडियो नहीं देखा तो मैं यहाँ पे आई बटन पे उसका लिंक भी दे दूंगा, वहां जाके आप देख सकते हो। तो एमएससीडी STRATEGY में दो इंडिकेटर यूज करते हैं, एक ऑसम इंडिकेटर है, एक एमएससीडी। तो आपको पता होगा आपने 5 दिन पहले एक डीएलएफ भी दिया था, स्टॉक ने अच्छी रैली ऊपर की साइड सेम सेटअप में दिखाई थी। जब भी दोनों जीरो लाइन के ऊपर ग्रीन बार में होता है और यहाँ पे रेड कलर की कैंडल बनती है तो रेड कलर के कैंडल के हाई के ऊपर आपका बाय बन जाता है। तो इसके हाई के ऊपर आपको बाय करना है, इसका लो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। स्टॉक दोनों के बीच में ओपन होकर ऊपर की साइड पहले ब्रेक करता है तो आप एंट्री ले सकते हो। तो इसका हाई लो अपने देख लेते हो तो आपको पता चलेगा रेड कलर के कैंडल का हाई है एक हज़ार अठहत्तर पॉइंट नाइन्टी फाइव, यानी कि आप एक हज़ार सेवेंटी नाइन या एक हज़ार अस्सी के ऊपर बाय कर सकते हो। एक हज़ार सैंतीस का लो है तो एक हज़ार पैंतीस पे आपको स्टॉप लॉस लगाना है। ऊपर की साइड आराम से स्टॉक में 50 से 60 पॉइंट की रैली ऊपर की साइड आ सकती है। तो आप इस स्टॉक को kpigreen को 1080 के ऊपर बाय कर सकते हो। 1035 का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। आराम से स्टॉक ऊपर की साइड 1150 के लेवल दिखाएगा, वो भी 1 से 3 दिन में ही दिखा सकता है, क्योंकि जैसे रेड कलर की कैंडल का हाई ब्रेक होगा तो अच्छी रैली स्टॉक में आ सकती है। अभी गाइज मैं आपको तीसरा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है CARBO RUNDUM UNIVERSAL। ये स्टॉक को आप एसआईपी स्टॉक भी बोल सकते हो। एक महीना पूरा आप उसको होल्ड करके रखोगे तो स्टॉक में बहुत अच्छी रैली आ सकती है। हर गिरावट में आप इसको बाय करना है, क्योंकि उसके पीछे का अपने लॉजिक देख लेते हैं।
डेली चार्ट के ऊपर स्टॉक का नाम है CARBO RUNDUM UNIVERSAL. यहाँ पे देखोगे तो स्टॉक क्या कर रहा है, ऊपर ब्रेकआउट देख के डिमांड जोन लिया है, उसके बाद यहाँ पे भी डिमांड जोन लिया और यहाँ पे भी देखोगे तो स्टॉक यहाँ से ही बार बार रिवर्सल मारा है, यानी कि ये एरिया स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन का हो सकता है, स्टॉक यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है। तो अभी आपको क्या करना है, समझो कि आपको जितना भी इन्वेस्टमेंट करना है तो 50% स्टॉक को सीएमपी पे भी ले सकते हो, 1070 के आसपास है। अगर उस स्टॉक में गिरावट आती है तो 1040 पे भी ऐड कर सकते हो, लेकिन आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा 1025 का। 1025 पे आपको एग्जिट करना पड़ेगा। समझो कि 50% 1070 पे लेते हो और 50% 1040 पे लेते हो तो एवरेज 1055 की आएगी। 1025 का आपका स्टॉप लॉस होगा तो 3.5% का स्टॉप लॉस रहेगा, लेकिन ऊपर की साइड रैली आएगी तो 1150 की रैली भी आ सकती है ऊपर की साइड। तो रिस्क रिवार्ड इसमें बहुत बढ़िया होता है, स्टॉक ऊपर की साइड जा सकता है, तो एसआईपी स्टॉक में आप इसको ऐड कर सकते हैं। तो गाइज मैंने आपको चार स्टॉक बताया, चार स्टॉक बहुत बढ़िया है, लेकिन डिसिप्लिन के साथ आपको एंट्री लेनी है। और गाइज आज की वीडियो में इतना ही है। गाइज प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अभी अपने कल मिलेंगे नए वीडियो में। Thank you very much, bye bye, take care.